JAGTE RAHO. आओ हम सभी मिलकर स्वयं को दुखों से मुक्त करें, मिलकर सुसाइड करें। कितना आसान तरीका ढूंढा है तुमने। एक बार जरा सा कष्ट, 20-30 सेकंड की सांस अटकी और पूरे जीवन के सभी झंझटों से मुक्ति। बहुत उत्तम सोच है तुम्हारी। फिर ना कोई कमाई की टेंशन, ना कोई खर्च की, ना पत्नी की, ना बच्चों की, ना पढ़ाई की, ना बिजनेस की, ना लोन चुकाने की, ना समाज में नीचा होने की। बहुत सस्ता, बहुत सरल, बहुत उत्तम रास्ता ढूंढा है तुम सभी ने। तुम्हें तो मौका ही चाहिए मैदान से भागने का। तुम्हारा नाम कोई देवी देवता के नाम पर होना चाहिए। हाँ, रण छोड़ दास नाम ठीक रहेगा तुम्हारा। बिना लड़े ही हार मान जाते हो। कोई 30 वर्ष में हार मान जाता है, कोई 50 में। हार को तुमने अपनी नियति मान लिया है। तुम्हें परमात्मा ने दी है, उसने तुम्हारे भाग्य में लिखी है, तुम्हारे प्रारब्ध में लिखी है। तुम्हारे कर्म ही ऐसे थे, स्थितियां ऐसी बन गई। छठी के दिन विधाता ने तुम्हारा भाग्य ऐसा ही लिख दिया था। झूठ, कोरा झूठ। तुम ही अपने हर कृत्य के जिम्मेदार हो। अगर किसी बुद्ध से पूछोगे तो ऐसा ही उत्तर मिलेगा। मेरे जीवन की आंखों देखी घटना है। जब मंडल आयोग आया था, पूरे भारतवर्ष में विरोध खुलकर सामने आया था। चारों तरफ आगजनी, दंगे, फसाद, सरकारी संपत्ति का नुकसान, बसें जलाई गई, मोर्चे निकाले गए, उपद्रव हुए और सैकड़ों जवान बच्चों ने आत्मदाह किया, क्योंकि मंडल आयोग की नीतियां उन्हें पसंद नहीं आई। मैं यह निर्णय नहीं दे रहा हूं कि नीतियां ठीक थी या ठीक नहीं थी, वो तुम अपनी अपनी स्थिति अनुसार जानो।
लेकिन तुम्हारी मानसिक स्थिति ठीक नहीं थी। मैं तो यह कह रहा हूं, नंबर अच्छे नहीं आए, चलो मरते हैं। अब जनरल कोटा कम हो गया, चलो आत्मदाह करते हैं। अब सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी, मरने का अच्छा बहाना है। अब जीवन के आगे अंधेरा छा गया, सुसाइड करने का इससे बढ़िया मौका, फांसी लगा लेते हैं, बहुत आसान है। कभी सोचा कि मरने के बाद अगर तुम्हें कोई दूसरा जीवन मिला तो क्या वहां सारी स्थितियां तुम्हें तुम्हारे अनुकूल मिलेंगी, जैसा जैसा तुम चाहते हो? नहीं, सोचने की फुर्सत ही कहाँ है। मृत्यु आसान रास्ता है। इस दुनिया में किसी को भी सभी कुछ नहीं मिलता। तुम्हें लगता है जो ऊपर बैठे हुए सुखी हैं, लेकिन वो जिस उलझन से गुजरते हैं उतनी उलझन तुम शायद सह ही नहीं पाओगे। बड़े मकान, बड़ी गाड़ी, ऊंचे ओहदे वाले, तुम कहाँ सहोगे? तुम तो जरा सी उलझन से भागकर फांसी लगाने को तैयार हो जाते हो, भगवान के भक्त कहलाते हो। जरा देखो कृष्ण का जीवन, पैदा होने से लेकर अंत तक कष्ट ही कष्ट। पैदा होते ही हमले शुरू। शायद ही कोई महा ऐसा जाता हो जब कभी कोई ना कोई दानव मौत बनकर ना आता हो। बड़े हुए तो मामा ही मारने को राजी हो गया। महाभारत में भी अर्जुन के लिए लड़ना पड़ा, मथुरा पर भी आक्रमण सहना पड़ा। अंत में अपने ही बच्चे अपने सामने लड़ मरे। लेकिन देखी तुमने कृष्ण के चेहरे की मुस्कुराहट? जो हो रहा है होने दो, तुम बस साक्षी मात्र खड़े रहो। लेकिन तुम तुम तो ऐसे हटते हो कि पूरे ही हट जाते हो। कृष्ण कम ज्ञानी थे जो साक्षी होकर खड़े हो जाते थे, जिन्हें कष्ट छूता भी नहीं था। तुम कहते हो कृष्ण को तुम थोड़े साक्षी थे, लो हम तो पूरे ही साक्षी हो जाते हैं, हम तो देह को ही मिटा देते हैं। ना रहेगा बांस ना बचेगी बांसुरी।
तुम तीस के हो गए, पचास के हो गए, सत्तर के हो गए, तुम सुखी नहीं हुए। क्यों? तुम्हें जीना ही नहीं आया। कितना सुंदर जीवन मिला था, लेकिन तुमने तो कुछ और ही सुन रखा है इस जीवन के बारे में। सुना है ना तुमने, तुम्हारी पुस्तकें, तुम्हारे धर्मशास्त्र, तुम्हारे धर्म गुरु, क्या सुना है तुमने? दुखालयम, दुख का घर। This body is not for a gentleman. अब ऐसी ऐसी मूर्तापूर्ण विचारधाराएं ढोगे तो तुम भागो ना, मरो ना, आत्महत्या ना करो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तुम सुख को भी दुख में बदलने के लिए कुछ भी कर सकते हो। परमात्मा हार जाएगा तुम्हारे आगे। जरा ध्यान से देखो, अपने आसपास देखो, पूरा अस्तित्व आनंदित है। भौरा गुनगुना रहा है, तितलियां नाच रही हैं, मोर नृत्य कर रहा है, मधुमक्खी रोज रोज गुलाब से पराग लेकर शहद बना रही है, गाय का बछड़ा जो अभी अभी पैदा हुआ है ऊंची ऊंची कुदाले मार रहा है, कौआ तक वेदगान कर रहा है, सागर ब्रह्मनाद कर रहा है, बंदर उछल रहा है, कुत्ता मस्ती से सोया है। तुम सभी मिलकर जिस जिस चौरासी की निंदा करते हो, देखो वो चौरासी कितने आनंद से जीवन को जी रहा है। लेकिन चौरासी से घृणा रखने वाले तुम, चौरासी को निंदनीय समझने वाले तुम, चौरासी से अपने को, स्वयं को उत्तम समझने वाले तुम, तुम रण छोड़कर भाग रहे हो क्योंकि तुम दुखी हो। किसी की नौकरी चली गई कोरोना आने की वजह से, नौकरी से जवाब मिल गया, बिजनेस बंद हो गया, अब कैसे जिएंगे? चाहे तुम हो या कोई फिल्म एक्टर या कोई पुलिस महकमे का इंस्पेक्टर, चाहे किसान, चाहे बिजनेसमैन, भागने में तुम सभी एक से बढ़कर एक हो। तुमने सुना है ना, पहले मैं पहले मैं। वो लखनऊ में होता होगा पहले आप पहले आप। आत्महत्या करने में तो तुम पहले आप नहीं करते, तुम कहते हो पहले मैं पहले मैं। उसी तर्ज पर सुसाइड करने से कौन पीछे है? तुमने वो कहानी सुनी होगी ना, गुरु चेला एक नगर में गए, वहां आवाजें लग रही थी, टके सिर भाजी टके सिर खाजा। शिष्य वहीं रहना चाहा, खाजा खोया, जिस रेट पे सब्जी उसी रेट पे खोया।
कौन मना करेगा? गुरु ने मना किया। राजा मूड मालूम होता है, लेकिन शिष्य नहीं माना। आखिर एक दिन उस राज्य में किसी व्यक्ति ने किसी की हत्या कर दी। पता चला कोई मोटा व्यक्ति हत्यारा है। राजा ने आदेश दिया, सबसे मोटे व्यक्ति को पकड़कर दंड दो। शिष्य खाजा खा खा कर मोटा हो गया था, फांसी पर लटका दिया गया। दूसरे की स्थिति बहुत अच्छी लगती है तुम्हें, अपनी स्थिति बहुत बुरी। तुम्हें लगता है तुम्हें जो कष्ट है वो तुम्हें ही है और बाकी सब सुखी, और तुम जरा से कष्ट से भाग खड़े होते हो। यही तो रोज हो रहा है। तुमने देखा कोरोना आने के बाद कितने लोग सुसाइड कर गए, किसी की नौकरी चली गई, किसी के बिजनेस बंद हो गए। क्या जिंदगी समाप्त हो गई? क्या जीवन में सारे द्वार बंद हो गए? इतने बड़े भगोड़े। तुम सोचते हो सबसे बड़े आदमी जो हैं, जो तुमसे बड़े हैं, वो सुखी रहते हैं, तुमसे अमीर, तुमसे ऊंचे पद वाले। भूल में हो। जरा अपने देश के प्रधानमंत्री मोदी की वो तस्वीर देखो जब वो पहली बार देश का प्रधानमंत्री बना था, तकरीबन छह वर्ष पहले। कितना सुंदर कर्मठ चेहरा था, कितना यौवन था, कितना कुछ कर गुजरने की क्षमता थी। लेकिन कोरोना के भंवर में सभी पिसे। तुम आज के मोदी की तस्वीर देखो, छह वर्ष में इतना चेहरा झटक गया जैसे बीस वर्ष का अंतराल हो। सर पर वजन, तुम्हें साथ में लेकर चलने का वजन, देश को साथ में लेकर चलने का वजन, लेकिन तुम्हें तुम्हें तो अपना ही दुख सबसे बड़ा लगता है। स्वयं से ज्यादा तुम किसी को दुखी मानते ही कहाँ हो, असहाय मानते ही कहाँ हो। जरा सी मुसीबत आई सुसाइड कर लेते हैं। लेकिन सारे तुम्हारी तरह रणछोड़ नहीं होते। मोदी तुम सभी को लेकर खड़ा है और तुम स्वयं अपने को भी नहीं संभाल पाते, लटक जाते हो। तुम्हें क्या लगता है अगले जीवन में सभी कुछ पका पकाया मिलेगा? नहीं, तुम्हें फिर से आ बा सा से शुरू करना पड़ेगा। लेकिन फिर वही बात, तुमने सुना ही तो वही है दुखालयम, तो तुम्हें यकीन भी कैसे आए कि यहां सुख हो भी सकता है? आदमी बड़ा चालाक है, वह अच्छे भले सुख को दुख में बदल देता है।
एक बार एक व्यक्ति मरा, मरकर भगवान के दरबार में पेश किया गया। भगवान ने उसके जीवन का वृत्तांत वर्णन देखा, बही देखी। भगवान हैरान, इतना उपद्रवी व्यक्ति फिर भी मेरे सामने अकड़े खड़ा है। भगवान ने कहा, तुमने तो सभी उपद्रव किए, हत्याएं की, चोरी चकारी की, रेप किए, कई स्त्रियों से संबंध बनाए, मुर्गे खाए, शराबें पी, क्या क्या नहीं किया तुमने। वह व्यक्ति अकड़ कर बोला, मूछों पर ताव देकर, हाँ यह सभी मैंने किया और जो जो मैंने चाहा वो वो किया। ये सुनते ही भगवान नाराज हो गए। भगवान ने कहा, तुम्हें अपनी सफाई में कुछ कहना है? वह बोला, नहीं, मैं तुम्हारे किसी भी प्रश्न का उत्तर देना जरूरी नहीं समझता। वह अकड़ा का अकड़ा खड़ा रहा। भगवान चौंका। भगवान ने कहा, तुम्हें कुछ भी शर्म नहीं आती? तुम्हें डर नहीं लगता कि मैं तुम्हें नरक भेज दूंगा, नरक की यातनाएं दे दूंगा? वह व्यक्ति अकड़ कर बोला, नहीं, तुम मुझे नरक से भयभीत नहीं कर सकते, क्योंकि मैंने इतने उपद्रव किए धरती पर। मैं धरती पर नरक ही तो भोग कर आ रहा हूं, उससे बड़ा नरक तुम कहां से दे सकते हो? तुम क्या मुझे नरक से डराओगे? भगवान सोच में पड़ गए, माथे पर हाथ रखकर बैठ गए, क्या करूं इसका। जल्दी जल्दी में बोल गए, ठीक है, फिर मैं तुम्हें दंडित करने के लिए स्वर्ग भेज दूंगा। उस व्यक्ति ने कहा, वो भी नहीं हो सकता। भगवान ने कहा, क्यों? वह व्यक्ति बोला, क्योंकि मैं वहां जाकर उसको भी नरक बना दूंगा। भगवान ने कहा, तुम कौन हो? वह व्यक्ति हंसकर ठहाका लगाकर बोला, मैं धर्मगुरु हूं, मैंने पढ़ी हैं तुम्हारी पुस्तकें, दुखालयम, दुख ही दुख है, यही तुमने पढ़ा है। तुमने यहां सुख की कल्पना ही कभी नहीं की। सोचो, याद करो, तुम्हारे जीवन में कभी भूले भटके क्या कोई क्षण ऐसा भी आया है जब तुम यह अनुभव कर पाए हो कि आज तुमसे बढ़कर आनंदित इस दुनिया में और कोई भी नहीं, तुम ही आनंद के शहंशाह हो? नहीं, तुम्हें शायद याद भी नहीं आएगा। तुमने स्वप्न में भी नहीं सोचा होगा। सुखी, आनंदित, संतुष्ट, और वो भी तुम।
इतना सुंदर जीवन दिया परमात्मा ने और ना समझो की बातों में आकर तुम बैठ गए। उस सुंदर जीवन को दुखालयम मानकर, दुखालयम बनाकर बैठ गए और उस सुंदर जीवन को सुखमय बनाने के लिए उपाय करने लग गए और उस जीवन को दुखमय ही बनाते चले गए। सोचो, एक स्त्री जो बहुत सुंदर हो, अब तुम उसे उस सुंदर स्त्री को ब्यूटी पार्लर लेके जाओ, मेकअप करवाओ, हीरे जवाहरात लाद दो उस पर। अब देखो उसकी ओर, तुम क्या सोचते हो वो अत्यधिक सुंदर हो जाएगी? उन आभूषणों से, उस श्रृंगार से उसकी स्वाभाविक सुंदरता और सुंदर हो जाएगी? नहीं, भूल में हो, वह सारी सुंदरता छिप जाएगी। जो परमात्मा ने तुम्हें सुख दिए, तुम उससे ऊपर सुखी होने की चेष्टा करते हो और उन सुखों से भी वंचित हो जाते हो। तुमने कभी छोटे बच्चे को देखा है? ध्यान से देखना, गोरा हो, काला हो, नंगा घूमता हो, नाक बह रही हो, बाल बिखरे हो, लेकिन कितना सुंदर दिखता है। क्यों? कभी सोचा तुमने? क्योंकि परमात्मा का बनाया हुआ जीवन कुरूप, दुखालयम कैसे हो सकता है? तुम सोचते हो कौआ कुरूप है, लेकिन किसी बुद्ध से पूछो, उसे तो कौए की कूक में वेद की ऋचाएं सुनाई देंगी। किसी फकीर से पूछो, उसे तो कबूतर की गुटरगू में कुरान की आयतें सुनाई देंगी। तुम्हें कुछ भी नहीं सुनाई दे रहा। इसमें कोई हर्ज नहीं है तुम्हारा। मूर्छित व्यक्ति को कहीं कुछ भी सुनाई देता है क्या? आज एक महामारी आई, कोरोना आया, मोदी का चेहरा आधा हो गया, लेकिन समस्याओं से लड़ने की हिम्मत और एक्सपीरियंस दिन दुगना रात चौगुना हो गया। हजारों लाखों ने जिनका काम धंधा ढीला हो गया, नए नए तरीके खोज लिए जीवन के। लेकिन तुम तुम कुछ ऐसे भी हो बीच में जो लड़ना पसंद ही नहीं करते, बिल्डिंग से कूदना पसंद करते हो, जीवन से हार मानना पसंद करते हो। नहीं, जीवन संघर्ष का नाम है, बिना संघर्ष के सौंदर्य कहाँ। तुम ऋषिकेश राफ्टिंग करने जाते हो, वहां गंगा में जो रैपिड्स आते हैं बीच में, सोचो अगर वो ना होते तो राफ्टिंग में जो आनंद आता है वो आनंद होता क्या? अब उसी रैपिड्स की जगह किनारे खड़े होकर गंगा को देखो, उसी रैपिड्स की जगह गंगा कितना ब्रह्मनाद करती है, कितनी शंख ध्वनि करती है।
वो गंगा तुम्हें बढ़िया लगती है या राम झूले के पास की जो बहती हुई, बहती तो है लेकिन बहती प्रतीत भी नहीं होती है, शोर भी नहीं करती है। तुम्हें कौन सी गंगा अच्छी लगती है? उत्तर तुम्हें स्वयं मिल जाएंगे। अगर तुम्हारे जीवन में संघर्ष ना हो तो जीवन कैसा हो? सोचो, तुम्हारे पिता ने एक ऐसी व्यवस्था कर दी कि तुम्हें बैंक से हर माह पचास हजार रुपये मिलते रहे, रहने के लिए मकान मिल जाए, एक गाड़ी मिल जाए, और यह व्यवस्था उम्र भर के लिए हो, तो क्या तुम सोचते हो तुम सुखी रहोगे, तुम आनंदित रहोगे? नहीं, तुम एक नीरस जीवन जियोगे। जीवन में मीठा, नमक, मिर्च सभी कुछ होना चाहिए। मैं अपने जीवन की सच्ची घटना बताता हूं कि मैं जीवन में कम से कम पांच छह बार बिल्कुल ऐसी स्थिति में पहुंच गया जहां आगे रास्ता ही नहीं था, ना काम, ना व्यापार, ना घर, कुछ भी तो नहीं। लेकिन अचानक लाइट चली जाए, तुम्हारे आगे अंधेरा हो जाता है। लेकिन तुम घबराओ मत, कुछ समय शांति से चुपचाप बैठ जाओ, देखना उसी अंधेरे में तुम्हारी आंखें देखने लग जाएंगी, तुम्हें अंधेरे में रास्ता स्पष्ट दिखाई देने लगेगा। इस दुखालयम शब्द को अपने जीवन से निकालकर बाहर फेंक दो। यह शास्त्रों का शब्द है, शास्त्रों में ही बंद रहने दो। अपने बोध की खिड़कियां खोलो। तुम खाली हो इसलिए दुखी रहते हो। किसी बुद्ध के पास बैठोगे तो तुम्हारे भीतर का दीपक जल जाएगा, भीतर प्रकाश पनप जाएगा, तुम्हारे को भी परमात्मा का साक्षात्कार होगा। तुम्हें भी वो अल्लाह जो जर्रे जर्रे में छिपा आंख मिचोली कर रहा है, तुम उसे भी धप्पा कह पाओगे। वहां तुम जीत जाओगे। वहां उस अस्तित्व के द्वार तुम्हारे सामने खुल जाएंगे और तुम परमात्मा में होकर खड़े हो जाओगे। तो तुम खाली खाली नहीं, भरे भरे होगे। फिर जीवन एक आनंद होगा, फिर जीवन एक उत्सव होगा। फिर तुम कभी भी किसी से भी किसी स्थिति से भी निराश नहीं होगे। फिर तुम्हारे भीतर उस खुदा के प्रति एक आभार होगा, प्रेम होगा, और फिर तुम्हारा बोध भी जागृत होगा, बुद्धत्व को उपलब्ध होगे। फिर तुम्हें कौआ कूकता दिखाई देगा, वहां तुम्हारे लिए सागर मीठा हो जाएगा।
आकाश में, चांद तारों में वो परमात्मा टिमटिमाता दिखाई देगा और उन सभी के साथ तुम स्वयं को भी टिमटिमाते पाओगे। और अंत समय जब इस दुनिया को हंसी खुशी जी कर जाओगे तो परमात्मा से कह पाओगे, हे परमात्मा, इतना सुंदर जीवन देने के लिए तेरा कोटि कोटि धन्यवाद। अगर हमें काबिल समझे तो पुनः पुनः हमें यह जीवन देना, हम इसे खूब जीना चाहेंगे। फिर तुम्हारे लिए तुम्हारे शास्त्र व्यर्थ हो जाएंगे। पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम, सब व्यर्थ। तुम बार बार आना चाहोगे। इतना सुंदर जीवन। जिस क्षण बुद्धत्व उपलब्ध हो जाएगा, तुम्हारी बोध की खिड़कियां खुल जाएंगी। फिर कैसा जाना कैसा आना, कैसा जन्म कैसी मृत्यु, फिर तो यही जीवन आनंद हो जाएगा, यही जीवन मुक्त हो जाएगा, यही मोक्ष होगा, यही परमात्मा होगा। सामने अल्लाह होगा और सामने तुम होगे। एक तरफ खुदा होगा और सामने खुदा की खुदाई होगी। वहां प्यार ही प्यार होगा, सुख ही सुख होगा, करुणा ही करुणा होगी। ये जितने भी तुमने भगोड़ापने की मानसिकताएं बना रखी हैं, बोध की खिड़कियां खोलो और इनको छोड़ो। आज इतना ही, शेष किसी और दिन। अंत में तुम्हारे भीतर बैठे परमात्मा को मेरा नमन। तुम सभी जागो, JAGTE RAHO.